हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। केंद्रीय विद्यालय संगठन के द्वारा कुछ एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया गया है और उनके ADMIT CARD फिर से जारी कर दिए गए हैं। कब एग्ज़ाम होगा और आप ADMIT CARD कैसे डाउनलोड कर सकते हो और किन का EXAM CANCELLED हो चुका है, इस बारे में इस वीडियो में पूरी डिटेल्स में आपको जानकारी दी जाएगी। यहाँ से देख सकते हो आप बाईस दो दो हज़ार तेईस का नोटिफिकेशन है। मैं आपको डेट दिखा देता हूँ, यहाँ से देख लो। अभी तुरंत ही जो है इसकी जो है रिलीज कर दी गई है KVS के द्वारा इस नोटिफिकेशन को। तो देखिए, जो सीबीटी का एग्ज़ाम हुआ था, यहाँ से आप देख पाओगे ये दो सेंटर हैं जहाँ पे ये एग्ज़ाम हुए थे, जहाँ पे गड़बड़ियाँ पाई गई थी। Informatic computer education Pataliputra house number twenty one B three और ये बिहार में है। दूसरा जो एग्जामिनेशन सेंटर था Satyam institute of engineering and technology Kotla Dum, और ये कहाँ है? अमृतसर पंजाब में। तो इन दोनों जगहों पे जो है एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया गया है। और इन सेंटर पे जिन लोगों का भी एग्ज़ाम हुआ है उन्हें फिर से एग्ज़ाम जो है देना होगा एक मार्च को। कब देना होगा एग्ज़ाम? एक मार्च को, याद रखिएगा। इनके अलावा कोई और सेंटर पे अगर आपने एग्ज़ाम दिया है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैथमेटिक्स, सिर्फ टीजीटी मैथमेटिक्स के लिए जो है इनका एग्ज़ाम लिया जाएगा। इन्हीं दो सेंटर वाले के लिए फिर से बता देता हूँ, इन्हीं दो सेंटर वाले के लिए एग्ज़ाम लिया जाएगा। आप लोग नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि एग्ज़ाम सेंटर में धांधली होती है तो एग्ज़ाम सेंटर पे जो वहाँ के संचालक हैं उन पे कार्रवाई क्यों नहीं होती है, बच्चों को सफ़र क्यों करना पड़ता है। अपना पॉइंट ऑफ व्यू नीचे कमेंट करके ज़रूर लिखिएगा। Thank you so much.